इस एपिसोड के अंदर हम देखने वाले कि एक हाइब्रिड ग्रैंडपा मैक्स को अपने कंट्रोल में कर लेता है और वो उनकी मदद से काफ़ी बड़े मॉन्स्टर को जिंदा कर देता है जो कि पूरी अर्थ को तबाह करने वाला है। उस हाइब्रिड को अभी तक ये बात नहीं पता कि वॉर खत्म हो चुकी है और अभी हाइब्रिड और इंसान आपस में दोस्त बन चुके हैं। जब बेन उस हाइब्रिड को ये बात जाके बताता तो वो हाइब्रिड इस बात पर यकीन नहीं करता और अभी वो जो मॉन्स्टर है वो पूरी अर्थ को तबाह करने वाला है, तो बेन उस मॉन्स्टर को कैसे रोकेगा, हर चीज़ देखने वाला है इस एपिसोड के अंदर। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब देखो बाद में आप लोग भूल जाते हो, इसलिए अब भी साथ दिला रहा हूँ, कर लो सब्सक्राइब। आपका थोड़ा सा टाइम लगता है सब्सक्राइब करने में, लेकिन उससे जो खुशी मिलती है ना वो नेक्स्ट लेवल होती है, तो कर लो। एपिसोड की शुरुआत में हम लोग देखते हैं कि काफ़ी तेज़ भूकंप आता है जिसकी वजह से काफ़ी समय से सोया हुआ एक हाइब्रिड अपनी नींद से जाग जाता है। इधर हम देखते हैं ग्वैन, बैन और केविन को जो कि ग्रैंडपा मैक्स के साथ में पिकनिक पे आए होते हैं और वो जो काफ़ी तेज़ भूकंप आया था उसकी वजह से वो जो हाइब्रिड जागा था उसे कुछ इस तरह से प्रोग्राम किया गया था कि अगर वॉर में हाइब्रिड हार जाते हैं तो वो हाइब्रिड जिंदा होगा और वो अपने मकसद को अंजाम देगा, यानी पूरी अर्थ को तबाह कर देगा। उसके बाद जैसे वो अपने प्रोग्राम में कुछ सेट करता है और एक बटन को दबाता है, यहाँ पे ग्रैंडपा मैक्स की तबीयत खराब हो जाती है और वो नीचे गिर जाते हैं। बेन, ग्वेन और केविन ग्रैंडपा मैक्स को उठाते हैं और कहते हैं शायद से आपकी तबीयत खराब है, आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। लेकिन ग्रैंडपा कहता है मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, चलो जाके खाना खाते हैं। केविन कहता है आपने मेरा बर्गर तो गिरा दिया। ग्वेन कहती है आपने तो सभी का खाना गिरा दिया। उसके बाद ग्रैंडपा कहता है कि मेरी रस बकेट के अंदर थोड़ा सा खाना और है, तुम जाके ले आओ। और जैसे ही केविन उसे लेने के लिए अंदर जाता है, यहाँ पे ग्रैंडपा मैक्स के दिमाग पे अचानक से वापस से वही चीज़ होती है और वो वापस से उसे नीचे गिरा देते हैं। उसके बाद पीछे से ग्वैन कहती है ग्रैंडपा आपकी तबीयत सच में ख़राब है। बेन कहता है आपको डॉक्टर को दिखा लेना चाहिए। ग्रैंडपा कहते हैं अभी फ़िलहाल रात को सो जाते हैं, अगर सुबह मुझे फिर से यही प्रॉब्लम हुई तो फिर दिखा लेंगे डॉक्टर को। इधर हम देखते हैं यहाँ पे ग्रैंडपा मैक्स के दिमाग पे कोई कब्जा कर रहा होता है। उसके बाद जैसे ये लोग सुबह उठते हैं, केविन देखते हैं कि ग्रैंडपा मैक्स यहाँ पे है ही नहीं। उसके बाद में बैन और ग्वैन भी उठ जाते हैं और वो देखते हैं कि ग्रैंडपा यहाँ पे नहीं है, तो जो ग्वैन होती है वो अपनी पावर से ग्रैंडपा का पता लगाने की कोशिश करती है और उन्हें उनका पता लग जाता है। उसके बाद ये सारे के सारे ग्रैंडपा मैक्स को ढूंढने के लिए निकल जाते हैं और यहाँ पे हम देखते हैं जो ग्रैंडपा मैक्स होते हैं वो जंगल के बीचों बीच एक जगह पे आए होते हैं। उसके बाद वो जो हाइब्रिड होता है वो अपने प्लान को अंजाम देने लगता है और ज़मीन में से काफ़ी सारी जड़ें निकलती है जो कि ऊपर जितने भी लोग खड़े होते हैं सभी लोगों को जकड़ने लग जाती है। जैसे ही बेन, ग्वेन और केविन उस जगह पे पहुंचते हैं वो लोग देखते हैं कि वहाँ पे काफ़ी बड़ा गोला सा बना हुआ है और ग्रैंडपा मैक्स उसी के अंदर है। जैसे बेन स्पाइडर मंकी के अंदर ट्रांसफॉर्म होकर उसे फाड़ने की कोशिश करता है तभी वहाँ पे वो जो हाइब्रिड होता है वो आ जाता है। वो हाइब्रिड कहता है इसके पास आने की भी कोशिश मत करना। केविन कहता है धमका किसे रहे हो, वॉर खत्म हो चुकी है। हाइब्रिड कहता है जानता हूँ, लेकिन हमारी हार से तुम्हें सिर्फ परेशानी मिलने वाली है। उसके बाद ये सारे के सारे फाइट करना शुरू कर देते हैं और सारे के सारे हाइब्रिड को चारों तरफ से घेर लेते हैं। लेकिन तभी वो जो गोला सा होता है वो ज़मीन के अंदर चला जाता है और उसके अंदर से काफ़ी बड़ा मॉन्स्टर बाहर निकल जाता है। उस मॉन्स्टर को देखने के बाद बैन कहता है आखिर ये क्या चीज़ है।
हाइब्रिड कहता है इंसानी नस्ल के खात्मे का इशारा, हमारी जंग का आखिरी पड़ाव। उसके बाद वो लोग उस हाइब्रिड के पास जाते हैं और कहते हैं क्या तुम्हें सच में नहीं पता वॉर खत्म हो चुकी है और अब हम लोग दोस्त हैं। वो हाइब्रिड कहता है अब तुम्हारी छुट्टी होने वाली है। बैन कहता है चुपचाप मुझे इसे रोकने का तरीका बताओ, लेकिन वो हाइब्रिड कहता है तुम जैसे पिद्दियों से बहस करने का समय मेरे पास नहीं है और तुम्हारी नस्ल का खात्मा मैं अपनी आंखों से देखूंगा। उसके बाद बैन ह्यूमंगोसौर के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाता है और वो उस बड़े से मॉन्स्टर के पैर को पकड़ लेता है, उसे रोकने की कोशिश करता है। ग्वेन भी अपनी पावर से उसे रोकने की कोशिश करती है, लेकिन दोनों ही नाकामयाब हो जाते हैं। उसके बाद जो केविन होता है वो अपनी कार से निकलता है और वो जो जंगल से होता है उसके सारे जंगल काटने लग जाता है, लेकिन वो उसे केविन को भी नीचे फेंक देता है। उसके बाद ग्वेन कहते हैं कि प्रॉब्लम ये है कि ग्रैंडपा मैक्स उसके अंदर है, साथ में और भी कई लोग हैं, हमें उन सबको नुकसान पहुंचाए बिना वहां से बाहर निकालना पड़ेगा। केविन कहता है हम लोगों ने प्यार से कोशिश करी, सख्ती करके देख ली, लेकिन अब क्या? बेन कहता है हम उस चीज़ के बारे में कुछ नहीं जानते हैं, लेकिन मुझे पता है कि कौन जानता होगा, तुम उसकी रफ्तार कम करने की कोशिश करो, मैं अभी आता हूँ। उसके बाद केविन कहता है ये कभी कभार हमें भी अपने प्लान में शामिल कर लिया करता तो ज़्यादा अच्छा होता। ग्वेन बेन के कहे मुताबिक उसकी स्पीड कम करने की कोशिश कर रही होती है और तभी पीछे से आर्मी के काफ़ी सारे टैंक्स और मिसाइल उस मॉन्स्टर की तरफ बढ़ ही रहे होते हैं और तभी ग्वेन कहती है उसके अंदर अभी भी काफ़ी सारे लोग जिंदा हैं। आर्मी का चीफ कहता है मुझे उन लोगों के लिए दुख होगा, लेकिन अगर ये उस न्यूक्लियर प्लांट तक पहुंच गया तो तुम जानती नहीं हो कि यहाँ पे क्या हो सकता है, और वो उन सभी लोगों को फायर की परमिशन दे देता है। काफ़ी देर तक फायर करने के बाद भी उस मॉन्स्टर के ऊपर कोई भी असर नहीं पड़ता और तभी वहाँ पे वो हाइब्रिड आ जाता है। वो कहता है कि तुमने सोच भी कैसे लिया कि तुम अपने मकसद में कामयाब हो जाओगे। वो इन लोगों से थोड़ी देर लड़ाई करता है और कहता है कि तुम जैसी तुच्छी नस्ल मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। तभी पीछे से आवाज़ आती है, लेकिन मैं बिगाड़ सकता हूँ। हाइब्रिड कहता है तुम कौन हो? बेन कहता है ये है रायन रसिक द थर्ड, यानी शाही हाइब्रिड हाउस ऑफ टी राजा का सातवां बेटा, सबसे ऊंची प्रजाति के राशिक का वंशज और मेरा एक करीबी दोस्त। रायनी कहता है मैं हूँ हाइब्रिड सुप्रीम। वो कहता है तुम झूठ बोल रहे हो, जरा अपना हाथ देखो, तुम नापाक हो। रायनी कहता है जरा ध्यान से देखो। रायनी के हाथ पे शाही निशान होता है, जिस वजह से उनसे माफी मांगता है और उनके सामने झुक जाता है। उसके बाद वो हाइब्रिड कहता है इसका मतलब हमारे लोग खत्म नहीं हुए। रायनी कहता है नहीं। वो कहता है लेकिन मुझे तो सिर्फ जंग खत्म होने पे उठाया जाने वाला था। रायनी कहता है जंग खत्म हो चुकी है, बिल्कुल अमन के साथ, सिर्फ बेन टेनिसन की वजह से। वो कहता है फिर मेरी आंख किस वजह से खोली? रायनी कहता है शायद किसी गलती की वजह से। ग्वेन कहते हैं भूकंप की वजह से। रायनी कहता है वजह चाहे कोई भी हो, लेकिन जल्दी से जाओ और उस मशीन को रोक दो। उसके बाद वो हाइब्रिड कहता है माफ़ी हुजूर, अगर मुमकिन होता तो मैं उसे डीएक्टिवेट कर देता, लेकिन एक बार फेल सेफ को एक्टिवेट करने के बाद उसे रोकने का कोई तरीका नहीं है। केविन कहता है तुम्हारा मतलब उसे चलाया जा सकता है लेकिन रोका नहीं जा सकता।
उसके बाद में वो पूछते हैं तो फिर ये क्या करेगा, हमें कुछ चल के मार देगा? वो कहता है नहीं, इसे पहले एक बहुत बड़े पावर सोर्स की ज़रूरत है और जैसे इसे वो पावर सोर्स मिलेगा ये बहुत बड़ा ब्लास्ट करेगा और पूरी अर्थ को तबाह कर देगा। उसके बाद ये लोग इसे रोकने की कोशिश करते हैं और ये लोग पहले ही बाहर से लड़के से रोकने की कोशिश कर चुके थे जिसका कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ था। इस वजह से बैन प्लान बनाता कि क्यों ना हम इसके अंदर जाएं और अंदर से इसे रोकने का कोई रास्ता ढूंढें। और ये लोग इसके अंदर चले जाते हैं और किस जगह से जाते हैं वो चीज़ आप लोग मुझे comment करके बताओ। उसके बाद बैन कहता है कि हमें इसका दिमाग या फिर इसका दिल ढूंढना चाहिए जिससे हम इसके कनेक्शन काट के इसे रोक सकते हैं। उसके बाद काफ़ी सारी एंटीबॉडीज़ इनके ऊपर हमला कर देती है क्योंकि ये लोग बाहर से आए हैं, मतलब ये सारे के सारे वायरस हैं। बैन यहाँ पे डायमंड हेड के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाता है और डायमंड हेड के अंदर ट्रांसफॉर्म होने के बाद वो सभी लोगों को मारने लग जाता है। जितना भी वो उनके ऊपर फायर करता है उनके ऊपर कोई भी असर नहीं पड़ रहा होता। और जो ग्वैन होती है वो भी अपनी पावर से इनको मारने की कोशिश करती है, लेकिन उसकी पावर से भी इनके ऊपर कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता। उसके बाद जो बैन होता है वो इनमें से एक के ज़ोर से लात मारता है और एक दूर जाके गिरता है। इसके एक जो तार सी होती है वो टूट जाती है जिस वजह से वो नॉर्मल हो जाता है और एक इंसान बन जाता है। उसके बाद में केविन कहता है कि ये तुमने कैसे किया? ग्वेन कहते हैं इन सभी के पीछे कुछ तार से जुड़ी हुई है, हमें इन्हें काटना पड़ेगा। उसके बाद ये सारे के सारे मिल के उनके वो जो जॉइंट से होते हैं उन्हें तोड़ देते हैं और वो सारे के सारे इंसान नॉर्मल हो जाते हैं। उसके बाद ये लोग देखते हैं कि यहाँ पे सभी इंसान है, बस ग्रैंडपा मैक्स नहीं है। उसके बाद वो लोग थोड़ा सा आगे जाके देखते हैं तो उस मॉन्स्टर ने ग्रैंडपा मैक्स को अपना दिमाग बनाया होता है और वो मॉन्स्टर उस न्यूक्लियर प्लांट के पास पहुंच जाता है और सारी की सारी एनर्जी को अपने अंदर अब्जॉर्ब करने लगता है। यहाँ पे जो बैन होता है वो ग्रैंडपा मैक्स को उनके होश में लाने की कोशिश करता है, लेकिन कोई भी फायदा नहीं हो रहा होता। वो लोग वहाँ पे सारे के सारे जो कनेक्शन होते हैं उन्हें काटने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो एकदम से जुड़ जाते हैं। फिर बैन को याद आता है कि उसके पास एक ऐसा एलियन है जो कि पौधों को अपने कंट्रोल में कर सकता है। ग्वेन कहते हैं क्या तुम इस पूरे को कंट्रोल में कर सकते हो? बैन कहता है नहीं, पर हो सकता है शायद से मैं ग्रैंडपा मैक्स को उससे छुड़ा पाऊँ। बैन यहाँ पे थोड़ी सी कोशिश करता है और वो ग्रैंडपा मैक्स को उसके चंगुल से छुड़ा लेता है। जैसे उस मॉन्स्टर से उसका दिमाग अलग होता है वो काम करना बंद कर देता है और वहीं पर रुक जाता है। सभी लोग काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं, लेकिन तभी वो मॉन्स्टर उस न्यूक्लियर प्लांट के ऊपर गिर जाता है। उसके अंदर सभी कुछ टूटने लग जाता है और तभी वहाँ पे वो हाइब्रिड आ जाता है। वो कहता है मुझे अपना अधूरा काम पूरा करना पड़ेगा और वो सभी लोगों को जाने के लिए कहता है। वो कहता है मैं थोड़ी देर के लिए इसे रोक सकता हूँ और वो उसे अपने सर पर रख लेता है और वो सभी के सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं। उसके बाद में थोड़ी देर बाद वो जो मॉन्स्टर होता है वो पूरा का पूरा तबाह हो जाता है। उसके बाद वहाँ पे रायनी आता है और वो कहता है बेन टेनिसन, तुमने एक और बार इस दुनिया को बचा लिया। बेन कहता है लेकिन मैं उसे नहीं बचा पाया। रायनी कहता है कोई बात नहीं, वो एक सिपाही था जो कि अपना हुक्म पूरा करते हुए मरा, उसके लिए इससे ज़्यादा सम्मान वाली बात कोई और हो ही नहीं सकती। उसके बाद में बैन कहता है कि तुम्हारा कोई और सीक्रेट प्लान तो नहीं है अर्थ को तबाह करने वाला? रायनी कहता है नहीं। और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।